खबर अमेठी जिले के तिलोई तहसील के मोहन गंज कोतवाली छेतर से है जहां मोहन गंज निवासी युवक सलमान सहित अन्य लोगों ने मोहन गंज कोतवाली पुलिस को शिकायद पत्र देकर बताया कि पूरे अहलाद मजरिक कुरा निवासी शकील और कुलंबर तार जो की ठेकेदारी पर दरजनों मजदूरों को कोको कोला कंपनी मत्रा में लेजा कर लगवग 2-3 महीने काम कराया और मजदूरों को बिना बताय उनका पैसा लेकर वहां से गाउं चला आया वही जब मजदूरों को ठेकेदार के द्वारा पैसे लेकर गाउं चले जाने की बात पता चली तो वह भी गाउं आकर ठेकेदार के घर अपनी मजदूरी का पैसा मांगने गए तो ठेकेदार शकील ने मजदूरों को काली गलोज कर वहां से भगा दिया वही मजदूरों ने पोलिस को शिकायद पत्र देकर मजदूरी दिलाजाने की मांग की है वहीं इस संबंद में मोहन गंजपोत वाली प्रभारी निरक्षक भूपेंदर कुमार सीह से दूरभास पर संपक करने का प्रयास किया गया तो बात नहीं हो तकी अमेठी से धर्मेंदर मौरी की रिपोर्ट एस क्या चियो इस पाने आज़ा उसके बाद पैसे लेकर वहां से फरार होगी अब यहां आफस्टी घर जाते है तो जाली बचता है महरमा दो रगार और पैसे देने की बात आते हैं तो बोलता है कितने लोग हैं कितने लोगों को पैसा बांकी है कम से कम हम लोग आट दस आजमी थे लेकिन अभी मौझूदा चार पांच ही आजमी है और नहीं आ सकी तो अभी आट दस लोगों को पैसा बांकी है अब किसी कर नहीं दिया हकते में पांसो कभी एक हजार दो सो पचास रुपया इसे करके खर्ची देता था और कोई पैसे नही किसी करके है और कर कोई दो सिर्वाद कर दो से वे टानाे कर दो सूने सक्कर दो sensors जो से भानाते ग्राफ दो सुEl